हेलो फ्रेंड्स उमीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे तो फ्रेंड्स सोमवार को यानि के मंडे को जो है अब जम्मू बंद नहीं होगा जी हाँ इस समय की एक एहम जो अपडेट मैं आप तक बताता चलो अपडेट जो है जम्मू बंद की कॉल जो है आपको पता ही कमर्स और बार असूसियेशन जम्मू और ट्रांस्पोर्टर्स ने ये कहा था कि जम्मू बंद की जो है वो अब समय आ गया है जिसमें के उप्रदशन अपना एक विरोध जताएंगे सरकार के खिलाफ जो सरकार ने जो है प्रॉपर्टी टेक्स जो जम्मू किश्मीर में ल ये एक मिटिंग की है जिस मिटिंग के बाद ये नतीजा निकला है कि अब जो है फिलाल सोमवार को कोई जम्मू बंद नहीं होगा ये मीडिया से बात करते हुए अभी जो है अभी की लेटेस्ट जो अपडेट आ रही है कि जम्मू बंद सोमवार को नहीं होगा तो उसके इलावा जो है आपको याद ही होगा कि पिछले दिनों जो है प्रॉपर्टी टेक्स को जो सरकार ने लागो किया था और उसके बाद एक नियम भी आये थे जगा जगा के प्रॉपर्टी टेक्स फिक्स भी किये हुए हैं सरकार की जानेब सो तो इसमें लोगों में जो है जम्म किश्मीर जो जम्मो किश्मीर पूरे यूटी के लोगों में काफी गुसा है काफी नराजगी है सरकार को लेके पहले ही लोग कह रहे हैं कि सरकार जो है सरकार को प्रॉपरिटी टेक्स नहीं लगाना चाहिए लेकिन सरकार ने जो है लगा दिया है प्रॉपरिटी टेक्स उसक बात कही थी जिनोंने जिनका बियान भी काफी वाइरल हुआ था उसमें उन्होंने कहा था कि जम्मो कश्मीर के लोगों को आईफोन वगारा जो है महंगी महंगी चीज़े वो ले सकते हैं तो प्रॉपर्टी टेक्स देने में क्या ऐसी गलती है तो इसको लेके भी लोगों मे 2030 से तो उसको लेके जो है आज जम्मो में मिटिंग थी बार असोसेशेशन जम्मो और चैंबर आफ कॉमर्स की जिसमें ये नतिज़ा कहा गया है कि अब मंडे को प्रॉपर्टी टेक्स के बंकी कॉल नहीं होगी हां कुछ उन्होंने कहा है कि कुछ आने वाले सरकार को जो है पांदोलन एक चलाया जाया गया जिसमें बाज़ाफ़ता एक चार्ट इशू होगा उसको देखते हुए फिर आगे बंद की कॉल भी दी जाएगी और फिलाल जो है अभी सरकार को एक हफ़ते का मौका दिया है तो अभी का यही था अपडेट तो बहुत बहुत शुक्रिया झालो है